आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहले शार्क्स और अब seals. सात हजार से ज्यादा seals जो हैं वो namibian कोस्ट पे मिली हैं। अब आप बोलेंगे इसकी में बड़ी बात क्या है, ये मरी हुई मिली है। सात हजार से ज्यादा seals खत्म हो गई, मर गई namibian कोस्ट पे। तो इस खबर को जानेंगे, seals क्या होती हैं उनके बारे में देखेंगे। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, आप अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, रात आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूँ। ये है namibia, सदर्न अफ्रीका में है ये, ये पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। ये साउथ अफ्रीका का ही पार्ट था और आपको पूरा, आपको ये भी पता है, मैं कई बार बता भी चुका हूँ कि साउथ अफ्रीका ब्रिटेन की कॉलोनी था। तो namibia साउथ अफ्रीका का पार्ट था। उन्नीस सौ नब्बे में namibia में सिविल वॉर हुआ और साउथ अफ्रीका से उसने आज़ादी ले ली। अब आपको पता है ब्रिटेन जो है वो सारी कोस्ट सिटीज बनाते थे, तो यहाँ पे आपको कोस्ट मिलेगी। ये जो घटना है ये वेल्विस बे की है। सात हजार seals जो है ये वेल्विस बे पे ही मिली है और वेल्विस बे एक टूरिस्ट स्पॉट है। यहाँ पे जो लोग हैं वो seals और डॉल्फिन्स को ही देखने आते हैं, तो एक टूरिस्ट स्पॉट है। लेकिन इस बार जब लोगों ने देखा सात हजार से ज्यादा seals और उनके बच्चे मरे पड़े हैं। हालांकि seals बड़े अजीब जानवर होते हैं, सी लॉयंस इनको बोला जाता है ना, ठीक है, बड़े बड़े ही अजीब तरीके के जानवर होते हैं और ह्यूमन फ्रेंडली होते हैं। बहुत जगह तो सील शोज भी होते हैं। तो namibia के बारे में क्या ही बताऊं, और देख सकते हैं साउथ अफ्रीका, बॉट्सवाना, अंगोला इधर आप देख सकते हैं, फिर जाम्बिया से बाउंड्री शेयर करता है। विंधोक इसकी कैपिटल है, इसकी जो सबसे बड़ी सिटी, लार्जेस्ट सिटी और जो कैपिटल है वो आपको विंधोक मिलेगी, ठीक है। ये दिख रहा है ना सेंट्रल namibia में विंधोक। तो चलो अब seals के बारे में जाते हैं। बहुत क्यूट होते हैं, बहुत क्यूट, इनके कान ही नहीं होते हैं। हालांकि डिफरेंट स्पीशीज हैं। आपको बता दूं कि तैंतीस स्पीशीज आपको, इनको पिनीपेट्स भी बोला जाता है, तो तैंतीस स्पीशीज आपको पिनीपेट की मिलेंगी। पचास एक्सटिंक्ट हो गई हैं, इतने सालों से पचास एक्सटिंक्ट हो गई हैं, ठीक है। तो seals जो है वो बहुत तरीके की होती हैं। कार्निवोर्स होते हैं, ये मांस खाते हैं, ये मछलियां खाते हैं, पानी के अंदर ही रहते हैं और पानी के अंदर रहते हैं। लेकिन कुछ टाइम, मतलब जब ये मिल, जब इनको व्हेन दे आर प्रेग्नेंट तो ये शोर पे आते हैं, है ना। देखो ऐसा होता है कि पानी के अंदर रहेंगे, शार्क्स का ये भोजन होते हैं, किलर शार्क्स होते, किलर व्हेल्स और शार्क्स का सील इनका पसंदीदा भोजन होते हैं। तो जाहिर सी बात है जब ये बच्चों को जन्म देंगे, मैमल्स हैं ये, large, one of the largest mammals हैं, जब ये बच्चों को जन्म देंगे तब ये शोर पे आते हैं ताकि इनसे बचाया जा सके, वरना तो खत्म कर देंगे, खा जाएंगे इनको शार्क्स जो होती है, किलर व्हेल्स जो होती हैं। इनका जो साइज है वो एक मीटर तक होता है, साढ़े तीन फीट तक seals होती हैं, पैंतालीस किलो की होती हैं। सदर्न नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में मिलेंगी। पेंगुइन्स ये खाती हैं, इनको पेंगुइन्स, पेंगुइन्स का शिकार करना इनको पसंद रहता है। एलिफेंट seals जो हैं बहुत ही ज्यादा फेमस है। एलिफेंट seals की बात करें, सबसे भारी एलिफेंट seals होती हैं, ठीक है। कार्निवोरा ऑर्डर में ये लार्जेस्ट मेंबर है।
ये है कुछ फैक्ट्स हम seals के बारे में जान लेते हैं, शायद आपको पता नहीं होगा। वैसे सील जो वर्ड है आपको बता दूं, ये जिस सील वर्ड है ना, ये चाइना से लिया गया है। इसका मतलब होता है सी लियोपर्ड, ठीक है। अब अजीबोगरीब होते हैं ये लोग। आपको बता दूं कि ये सिर्फ ओशन में ही नहीं रहते हैं, बल्कि ये शोर पे भी जाते हैं। हालांकि ज्यादातर जो इनकी जिंदगी होती है, इनकी जिंदगी तीस साल की होती है, नॉर्मल ये तीस साल तक ही जीते हैं। इनका हंट, इनका शिकार भी किया जाता है, ठीक है। कई लोग खाने को, खाने के लिए भी इनको यूज करते हैं, लेकिन जो नेचुरल लाइफ है इनकी, अगर कुछ ना हो तो ये तीस साल तक जीती हैं। ज्यादा लाइफ इनकी नहीं होती। जैसे कछुआ जो है वो बहुत साल तक जिएगा, सौ दो सौ साल तक जी सकता है, लेकिन इनकी ज्यादा लाइफ नहीं होती है। ज्यादातर इनकी जिंदगी पानी के नीचे ही बीतती है, लेकिन जब ये बच्चों को जन्म देती हैं तब ये शोर पे आती है ताकि दुश्मनों से बचा सके, ठीक है। और उसके बाद और क्या बताऊं मैं आपको, हाँ बेबी seals. अच्छा ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, ये अपने बच्चों को छोड़ देती हैं, अबैंडन कर देती हैं। जब ये बच्चों को जन्म देती हैं तो ये तीन से चार महीने के लिए बच्चों को छोड़ देती हैं। देखिए जितने भी मरीन मैमल्स हैं ना, उनको थोड़ा वक्त लगता है ऑक्सीजन स्टोर्स को डेवलप करने के लिए, क्योंकि पानी पे, पानी के अंदर जो है वो अलग तरीके से का जीवन है, है ना। तो ऑक्सीजन स्टोर को डेवलप करने के लिए, स्विमिंग मसल्स को डेवलप करने के लिए, न्यूरल पाथवेज को डेवलप करने के लिए थोड़ा सा इनको वक्त लगता है। तो ये क्या करती हैं, ये नौ हफ्ते से बारह हफ्ते तक अपने बच्चों को ही छोड़ देती हैं और बच्चे भूखे रहते हैं, उनको कुछ भी नहीं मिलता है, समझ रहे हैं। अब आप बोलेंगे सरवाइव कैसे करते हैं? बच्चे सरवाइव करते हैं। कैसे सरवाइव करते हैं आपको पता है? छोड़ने से पहले ये अपने बच्चों को अच्छा खासा दूध पिलाती हैं। बच्चे जो हैं अपने ही फैट को कंज्यूम करते हैं, अच्छा खासा दूध पिलाती हैं। और इस दूध में, सील का दूध सबसे ज्यादा फैट जो है ना वो सील के दूध में होता है। पचास परसेंट फैट होता है सील के दूध में, इसीलिए तो इतने मोटे होते हैं ये लोग। देख रहे हैं ना कितने मोटे हैं, इतना फैट होता है, तो इसीलिए सरवाइव कर जाते हैं इनके बच्चे। बहुत बेहतरीन डाइवर्स होते हैं ये लोग। हजार से तेरह सौ फीट नीचे तक चले जाते हैं समुद्र के अंदर खाने की तलाश में। दो घंटे, हर दो घंटे के बाद ये ऊपर भी आते हैं, दो घंटे तक ये आराम से पानी के अंदर रहते हैं। और जो हार्ट रेट है इनका काफी लो होता है, ठीक है। तो ये seals के बारे में थोड़ा सा फैक्ट्स थे, जितना पता था बता दिया, हो सकता है और भी कुछ हो आप जरूर देख लीजिएगा। अब खबर क्या, खबर ये है कि सात हजार से ज्यादा seals जो हैं वो namibia के कोस्ट पे हमको देखने को मिली है। ये ocean conservation namibia OCN ने ये बताया है। अब ऐसा हुआ क्यों है नहीं पता। देखो प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारे पप्स, seals के बच्चों को पप्स कहते हैं, तो बहुत सारे seals के बच्चे और फीमेल एडल्ट्स भी देखने को मिली हैं, ये भी मर गई हैं।
अक्टूबर के, ये सितंबर से शुरू हो गया था, 5000 से 7000 seals जो है वो अक्टूबर के दो हफ्ते में, पहले दो हफ्ते में इतनी seals मिली और अब आंकड़ा 7000 से ज्यादा पहुंच गया है। तो ये ऑब्जर्व किया जा रहा है कि जो सील के बच्चे हैं, फ्रेशली डेड सील पप्स और बहुत सारी फीमेल एडल्ट्स कोस्ट के अलोंग मर गई हैं। 7000 से ज्यादा जो, जो टूरिस्ट स्पॉट हुआ होता था अब वो seals की कबर बन गया है। उन्नीस सौ चौरानवे में भी यही हुआ था। उन्नीस सौ चौरानवे में साइंटिस्ट बताते हैं कि दस हजार से ज्यादा seals जो हैं वो मरी पाई गई थी। ठीक है, ये चीज है। अब दोस्तों इसका कारण क्या है, कारण नहीं पता। Ministry of fisheries and marine resources ने ये जो सैंपल्स है ये साउथ अफ्रीका को भेज दिया है ताकि डेथ का कॉज क्या है ये बताया जा सके। अब एक कॉज ये बताया जा रहा है, अभी तो देखिए कॉज पता नहीं चला है, लेकिन एक कॉज ये है शॉर्टेज ऑफ फिश। देखो seals जो हैं उनका जो खाना होता है वो फिश होती है, ठीक है, ये मछलियों को खाएंगे ना, लेकिन कई बार फिशेस की शॉर्टेज हो जाती है। अभी जो Pelican Point है फिशेस यहां से दूर चली गई हैं, जिसकी वजह से हो सकता है ये मर गई हो। अदर रीजंस क्या हो सकते हैं? टॉक्सिन्स, क्या पता पानी में जहर हो, डिजीज, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे पॉसिबल रीजंस हैं। लेकिन दोस्तों बात यह है कि सात हजार से ज्यादा seals मर गई हैं और ये अच्छी खबर नहीं है। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको पसंद, हालांकि इसमें पसंद आने की कोई बात नहीं है, मेरी आदत है ये बोलने की। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.